हेलो एवरीवन, आज है 18 मार्च और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं JP Power के बारे में। पंद्रह रुपए का ये शेयर है। गिरावट आज यहाँ पर देखने को मिली, तकरीबन तीन परसेंट के आसपास ही गिरावट थी। एक महीने में अगर आप देखोगे तो वॉलेटाइल रहा है, लेकिन लगातार नीचे की तरफ गया है। अगर आप ग्राफ देख रहे हो तो बीच बीच में अटेम्प्ट करा था तेजी दिखाने का, लेकिन फिर वो गिर गया, फिर कोशिश करी, वो फिर मतलब दोबारा गिरावट दिखा रहा है। बात करेंगे कि भैया लॉन्ग टर्म के लिहाज से भरोसा कर सकते हैं कि नहीं इस कंपनी के ऊपर, और क्या प्रेजेंट सिनारियो इसका हाल फिलहाल में देखने को मिल रहा है। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो पंद्रह रुपये का शेयर है JP Power का और एक महीने में पच्चीस परसेंट तक गिर चुका है, और ये कोई नई बात नहीं है। एक साल में देखो तो खूब पैसा बना कर दिया है और काफ़ी शानदार तेज़ी थी भाई साहब। छः रुपये से ये शेयर गया था चौबीस पर, शानदार तेज़ी थी यहाँ पर। लेकिन उसके बाद अभी अगर आप देख रहे हो तो चौबीस रुपये से लगातार ये गिर रहा है, ऑलमोस्ट तीस पैंतीस परसेंट तो ये गिर चुका है वहाँ से, गिर चुका है वहाँ से। लेकिन पाँच साल का अगर आप ग्राफ देखो तो पता चलता है कि जब भी एक बड़ी रफ्तार आई है, गिरावट के साथ कुछ टाइम बिताया है, बड़ी रफ्तार आई है, गिरावट आई है, बड़ी रफ्तार आई है, गिरावट आई है, बड़ी रफ्तार यहाँ पर आई, गिरावट लाजमी दे। और जाहिर सी बात है, मुझे यहाँ पे ये लगता है कि अभी भी अगर आप ग्राफ देख रहे हो इसका तो एक नीचे की तरफ जाता हुआ ग्राफ है। पहली चीज़ तो ये कि जो ये, ये जो लगातार गिरावट है वो कहीं ना कहीं रुकनी चाहिए, किसी ना किसी एक लेवल पर एक बेस बनना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये लगातार गिर रहा था, अगले दिन पाँच परसेंट दौड़ गया और आपको लगा कि यार चीज़ें बदल जाएगी यहाँ पर, ऐसा नहीं होना चाहिए यहाँ पर, ठीक है। तो मैं इतना ही कहूँगा यहाँ पर कि भाई साहब देखो, टाइम दो इसको, किसी भी एक रेंज पे एक टाइम बिताने का वक्त दो इसको। जैसे कि इससे पहले भी अगर आप देखो तो इससे पहले भी जब तेज़ी आई थी, गिरावट आई, तो कुछ टाइम बिताया था, एक एटलीस्ट एक फॉर्मेशन यहाँ पर बनने ज़रूरी है। और जहाँ तक वॉल्यूम्स देखें तो वॉल्यूम तो है, दो करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर आज ट्रेड होते नजर आए यहाँ पर। मार्केट कैप दस हज़ार आठ सौ करोड़ का है और देखा जाए तो जो इसका ऑल टाइम लो था वो पैंतीस पैसे का था और एक सौ पैंतालीस पैसे का हाई भी ये बना चुका था। कंपनी देखो तो अकॉर्डिंग टू मनी कंट्रोल जो यूज़र है उसने बेचने की बात कोई भी नहीं करा है, हर कोई कह रहा है खरीदो, खरीदारी करी है तो बने रहो। अभी प्रेजेंट जो मेरा यहाँ पर इस कंपनी को लेकर आउटलुक है, देखो बाइंग की रिकमेंडेशन पहली चीज़ तो ये कि मेरी यहाँ पर नहीं है। मैं इतना ही कहूँगा कि कुछ टाइम इसको किसी एक रेंज पर एक सपोर्ट बनाने दीजिए। लेकिन अगर आप खरीद के बैठे हुए हो, आप भयंकर नुकसान में हो, तो होल्ड कर सकते हो, सिंपल सी बात है, तब होल्ड कर सकते हो, तब पैनिक में आकर अब बेचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ही गिर चुका है। यहाँ से मैं बहुत बड़ा डाउनफॉल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ। और जैसे कि मैंने कहा कि चौबीस रुपये का शेयर था, अगर बारह पे चला जाता है, पचास परसेंट का डिक्लाइन आ जाता है, तो शायद वहाँ से एक बाइंग इंटरेस्ट जनरेट भी हो सकता है। कंपनी अगर आप देख रहे हो तो डिविडेंड हालांकि ये पे नहीं कर रहा है और पे करेगा भी नहीं। और जहाँ तक वैल्यूएशन की बात करें तो 28 का पी है, ना ही सस्ता ना ही महंगा, सेक्टर पी 30 का ही। रीज़न ये है कि पिछले तीन क्वार्टर में इसने प्रॉफिट कमाना शुरू करा, पहले इसका नेगेटिव में था कि लॉस कर रही थी कंपनी, और पिछले तीन क्वार्टर में जहाँ इसने प्रॉफिट कमाया तब जाके अब ये अगर आप इसका नंबर्स देख रहे हो तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा बेटर लग रहा है। अभी लास्ट क्वार्टर में 2213 करोड़ का रेवेन्यू था और 172 करोड़ का प्रॉफिट था। इससे पहले 68 करोड़ प्रॉफिट, इससे पहले 190 करोड़ का प्रॉफिट, उससे पहले लॉस थे दो क्वार्टर में। और देखो ऐसा नहीं है कि प्रॉफिट इन्होंने इससे पहले नहीं दिखाया। जून 2022 की मैं बात को अगर करूँ तो 240 करोड़ का प्रॉफिट था, अगले क्वार्टर में 75 करोड़ का प्रॉफिट था, लेकिन उसके बाद के दो क्वार्टर में लॉस कर गई कंपनी, तो जाहिर सी बात है वापस से गिरावट। तो ये होता है यहाँ पर इस कंपनी में, कोई नई बात नहीं है। पिछले तीन क्वार्टर में प्रॉफिट कमाया है, मुझे हैरानी नहीं होगी कि अगले क्वार्टर में शायद ये लॉस भी कर दे, या फिर हो सके कि प्रॉफिट कम आ जाए। यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पर कुछ भी हो सकती है। तो कहीं ना कहीं एक सेफ्टी वाला जो शेयर है वो ये तो नहीं है। पहली चीज़ कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रो करने वाली कंपनी हो, ईयर ऑन ईयर बेस पे ग्रो करने वाली कंपनी हो, एक सेफ्ट कंपनी हो, मतलब एक सेफ कंपनी हो, तो वो ये नहीं है। यहाँ पर अगर आप बाई करते हो तो पहली चीज़ तो ये कि आप एक बहुत बड़े रिस्क के साथ चल रहे हो, इस चीज़ के बारे में जान लो कि रिस्क यहाँ पर ऑटोमेटिकली इन्वॉल्व हो जाता है अगर आप इस कंपनी में निवेश करो। और मैं पहले भी बोल चुका हूँ कि अगर आपको पावर सेक्टर में निवेश करना है तो आपको टाटा, अदानी और, और गवर्नमेंट कंपनी की तरफ देखना चाहिए। और JP Power हो गया, रतन पावर हो गया, और इवन अनिल अंबानी ग्रुप की रिलायंस पावर हो गया। यहाँ पर लॉन्ग टर्म के बारे में कभी नहीं सोचना चाहिए। यहाँ पर आप चाहो तो स्विंग ट्रेड कर सकते हो, लेकिन लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टमेंट नहीं। रीज़न मुझे लगता है कि ये वो कंपनियां हैं जो एक्सपांशन नहीं कर पाएगी। और देखो पावर कंपनियों में अभी बहुत बड़े पैमाने पर एक्सपांशन हो रहे हैं बड़ी बड़ी कंपनियों की तरफ से, क्योंकि हर कंपनी अपनी कैपेसिटी को बढ़ा रहे हैं। क्योंकि देखो जो कंजम्पशन फ्यूचर में होने वाला है बिजली का, वो बहुत हाई कंजम्पशन होगा, बहुत हाई कंजम्पशन होने वाला है। अभी हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ तो धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, फ्यूचर में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हर जगह होंगे, तो उसको चार्ज करने के लिए भी भैया बिजली लगेगी, तो कंजम्पशन हैवी होने वाला है। लेकिन कौन सी कंपनी, कौन सी पावर कंपनी अपनी कैपेसिटी को बढ़ा पाएगी, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और जो कंपनी बड़ा पैसा लेकर बैठी हुई है उनके चांसेस थोड़े से ज़्यादा है। और JP Power अगर आप देखो तो भाई साहब ये कर्जे में है कंपनी, डेट है इनके ऊपर। यहाँ पर शेयर होल्डिंग के बारे में देखोगे तो जो प्रमोटर है, प्रमोटर की होल्डिंग 24% की है, पहले से बहुत कम है। ऊपर से 19% की होल्डिंग गिरवी पड़ी हुई है। और दूसरी तरफ जो मेरे हिसाब से जो एक नेगेटिव चीज़ है वो है इंस्टीट्यूशनल बाइंग, जो कि 20.48% की है।
अब जनरली ये पॉजिटिव चीज़ होनी चाहिए, लेकिन नेगेटिव इसीलिए है क्योंकि अभी सेबी जो है ना वो म्यूचुअल फंड हाउसेस को, इंस्टीट्यूशंस को भैया कह रहे कि जो इन्वेस्टमेंट आपने स्मॉल कैप मिड कैप में करके रखा हुआ है उसका क्या रिस्क असेसमेंट है वो हमको बताओ। तो कहीं ना कहीं JP Power कोई सेफ कंपनी है नहीं, यहाँ पर बहुत बड़ा रिस्क इन्वॉल्व है। तो चांसेस हो सकते हैं कि फ्यूचर में शायद इंस्टीट्यूशन जो है वो अपनी होल्डिंग को कट करते नजर आए, इसके चलते बहुत ही कम चांसेस है, लेकिन है चांसेस, तो आप इसको इनकार तो नहीं कर सकते। यहाँ पर 5.14% एफ आई एस के पास है, 50.31% रिटेल और अदर्स के पास है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 18.49% का स्टेक लेकर बैठे हुए हैं। अदर पार्टीज बड़ी क्वांटिटी में है 31.82%, और इस अदर पार्टीज में कई सारे ऑपरेटर भी छुपे हुए होते हैं। देखिए JP Power में इतना ही कहूँगा कि कंपनी जो है वो डेफिनेटली कर्जे के तले दबी हुई कंपनी है, कोशिश कर रही है उसे बाहर निकलने की। अगर अपने डेट को चुकाने में कामयाब होती है तो कहीं ना कहीं जो सुजलॉन वाली स्टोरी है वो यहाँ पर भी लागू हो सकती है। लेकिन मैं इतना ही कहूँगा यहाँ पर कि जब भी बहुत बड़ी तेज़ी आई है इसने करेक्शन दिखाए हैं। इस बार की जो बहुत बड़ी तेज़ी थी, जो कि भाई साहब बहुत बड़ी थी, भाई साहब छः रुपये से भी कम कीमत का शेयर 24 पे चला गया था, 400% का ग्रोथ था यहाँ पर। तो गिरावट लाजमी है और मुझे लगता है कि 50% की जो गिरावट है वहाँ पे थोड़ा बहुत ये रुकना चाहिए। और जहाँ तक लेवल मुझे लगता है बारह रुपये का जो लेवल है वहाँ पे रुकना चाहिए। उसके बाद जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट वाला जो लेवल है वो दस रुपये का है यहाँ पर। और अगेन मैं लॉन्ग टर्म की बात कतई नहीं करूँगा इस कंपनी में, क्योंकि मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म का लिहाज से ये शेयर नहीं है। और दूसरी बात, जिनको सेफ इन्वेस्टमेंट चाहिए उनके लिए भी ये कंपनी नहीं है, ये एक रिस्की कंपनी है, तो रिस्क आपको पता होना चाहिए। और मेरे हिसाब से बारह रुपये का जो लेवल है वहाँ पर आप नज़र रख सकते हो, अगर वहाँ पर पहुँचता है तो शुरुआत हो सकती है, लेकिन उतना ही खरीदो भाई साहब जितना रिस्क आप झेल सकते हो, जितना डूब भी जाए तो दिक्कत ना हो। लेकिन जनरली मैं इस कंपनी को अवॉइड करने की ही बात करता हूँ। और एटलीस्ट देखो, सबसे पहले ऐसा ऐसा भी यहाँ पर नहीं है कि बारह पे चला गया आपने खरीदारी कर ली, एटलीस्ट कहीं पे एक सपोर्ट एक बेस बनना ज़रूरी है। अगर लगातार ऐसे ही फॉर्मेशन रहे तो फिर बारह से दस का भी लेवल आने में टाइम नहीं लगेगा। बस ये है कि किसी एक लेवल पे एक सपोर्ट, एक बेस, एक जोन यहाँ पर बनना ज़रूरी है, और अगर वो बन गया तब वहाँ से चीज़ें बेहतर होगी। और जब भी ऐसा कुछ होगा डेफिनेटली मैं आपको वीडियो बनाकर अपडेट भी कर दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिएगा नहीं, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ, पसंद आए हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल अगर पहले बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और JP Power के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.